mdh मसाला की सफलता की कहानी। ये कहानी है महाशय धरमपाल गुलाटी की, जो कभी अपने जीवन निर्वाह के लिए तांगा चलाते थे और आज मसाला किंग मसालों के बादशाह के नाम से मशहूर है। आज उनके बनाए mdh masale हर घर की रसोई की पहचान है। महाशय धरमपाल गुलाटी के जीवन में उतार चढ़ाव, संघर्ष, परिश्रम और फिर सफलता प्राप्ति जैसे अनेक मसाले शामिल है, जो हम सबके लिए बेहतर मार्गदर्शक साबित हो सकते हैं। महाशय धरमपाल गुलाटी का जन्म 27 मार्च 1923 को पाकिस्तान के सियालकोट में एक सामान्य परिवार में हुआ था। उनके पिता महाशय चुन्नीलाल और माता चनन देवी दोनों ही धार्मिक प्रवृत्ति के थे। वे दोनों आर्य समाज के अनुयायी थे। धरमपाल का बचपन सियालकोट में बीता, जहां उनके पिता की मिर्च मसालों की दुकान थी, जिसका नाम था महाशियान दि हट्टी। उनके पिता अपने बनाए मिर्च मसालों के कारण उस क्षेत्र में दिग्गी मिर्च वाले के नाम से जाने जाते थे। धरमपाल का मन कभी भी पढ़ाई लिखाई में नहीं लगा। पांचवी कक्षा में फेल होने के बाद तो उन्होंने पढ़ाई से नाता ही तोड़ लिया और स्कूल छोड़ घर पर बैठ गए। अपने पुत्र के इस तरह पढ़ाई छोड़ देने से उनके पिता पहले तो दुखी हुए, लेकिन बाद में उन्होंने उन्हें कोई कारीगरी या हुनर सिखाने की ठानी ताकि वे कम से कम अपने पैरों पर खड़े होने लायक बन सके। पंद्रह वर्ष की आयु तक आते आते धरमपाल कपड़ों से लेकर हार्डवेयर तक कई काम करके छोड़ चुके थे। किसी भी काम में वे टिक नहीं पाए। आखिरकार उनके पिता ने उन्हें अपनी ही दुकान पर बैठा दिया और वे वहां मिर्च मसाले पीसने का काम सीखने लगे। अठारह वर्ष के होते उनके पिता ने उनकी शादी करवा दी। सब कुछ सही रीति से चल रहा था कि उन्नीस सौ सैंतालीस में देश का विभाजन हो गया और सियालकोट पाकिस्तान का हिस्सा बन गया। देश के विभाजन के बाद वे भारत आए और 27 सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को दिल्ली पहुंचे। उस समय उनके पास केवल पंद्रह सौ रुपये ही थे, जिनमें से छह सौ पचास रुपये का उन्होंने टांगा खरीदा और न्यू दिल्ली स्टेशन से कुतुब रोड और करोल बाग से बड़ा हिंदू राव तक उसे चलाते थे। बाद में उन्होंने छोटे लकड़ी के खोखे खरीदे और अपने पारिवारिक व्यवसाय को शुरू किया। व्यवसाय में अटूट लगन, साफ दृष्टि और पूरी ईमानदारी की बदौलत महाशेजी का व्यवसाय ऊंचाइयों को छूने लगा था, जिसने दूसरों को भी प्रेरित किया। बहुत कम लोग की महाशेजी की सफलता के पीछे के कठिन परिश्रम को जानते हैं। उन्होंने अपने ब्रांड mdh का नाम रोशन करने के लिए काफी मेहनत की और आज mdh ब्रांड मसालों के भारतीय बाजार में बारह प्रतिशत हिस्से के साथ दूसरे क्रमांक पर विराजमान है। कभी दो आना लेकर तांगा चलाने वाले महाशय धरमपाल आज अरबपति है। उन्होंने अपनी मेहनत, लगन और कार्य के प्रति पूर्ण ईमानदारी से आज यह मुकाम हासिल किया है। एक उद्योगपति होने के साथ साथ वे एक समाज सेवी भी है। उन्होंने समाज सेवा के उद्देश्य से कई अस्पताल और स्कूलों का निर्माण करवाया। मसाला किंग के नाम से जाने जाने वाले महाशय धरमपाल ने अपने जीवन का एक फलसफा बनाकर रखा है, दुनिया को अपने सर्वश्रेष्ठ दो और सर्वश्रेष्ठ स्वमेव ही आपके पास वापस आएगा।